नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। आज हम डिस्कस करेंगे पाक बे स्कीम के बारे में। रिसेंटली the Hindu में एक आर्टिकल छपा था पाक बे स्कीम से रिगार्डिंग। इसमें कुछ नए प्रोविजंस लेके आ रहा है गवर्नमेंट फिशरमैन के वेलफेयर के लिए। तो ये पाक बे स्कीम क्या है, सिग्निफिकेंस क्या है स्कीम का, इसके Components क्या क्या है एंड Bottom Trawling का इश्यूज क्या क्या है। बेसिकली Bottom Trawling जो होता है फिशरमैन की तरफ से, उसको रोकने के लिए ये पाक बे स्कीम लेके आया था। वो क्या है पूरा हम समझेंगे। Deepseafishingplan क्या होता है एंड रिसेंटली जो Marine Fisheries Bill लेके आया है गवर्नमेंट, उसके बारे में भी स्लाइटली डिस्कस करेंगे। तो आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन, चैनल को अब तक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप चैनल के मेंबर बन सकते हो ज्वाइन बटन के। शुरुआत करते हैं दोस्तों। सबसे पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड समझ लेते हैं न्यूज का, इसके बाद हम न्यूज पर आएंगे, तब आपको अच्छी तरह समझ में आएगा। इधर आपको साउथ इंडिया का नक्शा दिख रहा है, इधर आपको श्रीलंका दिख रहा है। इंडिया एंड श्रीलंका के बीच में से एक स्ट्रेट निकलता है जिसका नाम है पाक स्ट्रेट। जब भी कोई दो बड़े लैंडमासेस के बीच में से ओशन या पार्ट ऑफ the ocean इस तरह निकलते हैं जिसे हम स्ट्रेट बोलते हैं। तो ये जो स्ट्रेट है इसका नाम है पाक स्ट्रेट। ये नाम कहां से आया? उस टाइम पर मद्रास प्रेसिडेंसी का गवर्नर का नाम था रॉबर्ट पार्क, तो इन्हीं के नाम से ये स्ट्रेट जाना जाता है। इतना क्लियर है। अब ये पाक स्ट्रेट के अंदर एक बे है। बे मतलब क्या होता है? जब भी ये जो कोस्टल लैंड है ये ओशन से इस तरह कर्व अंदर की तरफ लेते हैं ना दोस्तों, इसको हम बे बोलते हैं। तो पाक स्ट्रेट के अंदर जो बे है जिसका नाम है पाक बे। अब ये पाक बे का सिग्निफिकेंस क्या है? देखिए, सदर्न तमिलनाडु में दो डिस्ट्रिक्ट आपको दिख रहा है, एक है टूटीकोरिन डिस्ट्रिक्ट, फिर है रामनाथपुरम डिस्ट्रिक्ट। ये जो रामेश्वरम एरिया है, ये सब एरिया रामेश्वरम है बेसिकली। ये रामेश्वरम रामनाथपुरम डिस्ट्रिक्ट में ही आता है। रामेश्वरम आपने सुना ही होगा, काफी फेमस जगह है। हमारा former president doctor APJ Abdul Kalam ji का जन्म भी उधर ही हुआ था। आप देखिए इस एरिया में मैक्सिमम फिशरमैन रहते हैं जो कोस्टल इलाके में। अब ये जो कोस्टल इलाके में जितने फिशरमैन रहता है वो पाक बे के ऊपर डिपेंडेंट है, क्योंकि इधर जितने फिश है उन्हीं को वो पकड़ते हैं। अब क्या है ना दोस्तों, इधर इतना फिश अवेलेबल नहीं है, तो फिशरमैन नए नए तरीके ढूंढते हैं फिश को पकड़ने के लिए। उसमें से एक तरीका है Bottom Trawling. It is an ecologically destructive fishing practice. देखिए Bottom Trawling फिशरमैन क्यों करते हैं ये मैंने आपको बता दिया, क्योंकि उन्हें उतना फिश ऊपर ऊपर से मिल नहीं पाता है। Bottom Trawling में यह होता है दोस्तों, एक फिशिंग वेसल रहता है, उसमें से इस तरह नेट जो है नीचे की तरफ गिरा देते हैं, ये सी फ्लोर में टच होता है और बोट आगे निकलता है, ये नेट भी साथ साथ आगे निकलता है। तो क्या होता है, नीचे जितने फिश है वो नेट के अंदर फंस जाता है। पर इसमें एक प्रॉब्लम है दोस्तों, क्या है? The major problem in Bottom Trawling is bycatch, captures juvenile fish and other non-targeted fish species. देखिए फिशरमैन को क्या चाहिए, केवल फिश चाहिए, पर ये Bottom Trawling करने से फिश के अलावा काफी सारे जो छोटे-छोटे ऑर्गेनिजम्स हैं या फिर सी फ्लोर में जितने अदर इकोसिस्टम है वो सब फंस जाता है, वो सब खराब हो जाता है। केवल फिश पकड़ने के चक्कर में हम पूरे मरीन रिसोर्सेस को खराब कर देते हैं। ठीक है, तो ये Bottom Trawling को रोकने के लिए गवर्नमेंट ने एक स्कीम लेके आया था जिसका नाम है Palk Bay स्कीम। ये स्कीम लॉन्च हुआ था जुलाई 2017 में under the blue revolution programme, जिसे हम नील क्रांति मिशन भी बोलते हैं। अब ये नील क्रांति मिशन का बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या था दोस्तों? To achieve economic prosperity of the country and the fishers. देखिए, एक तो फिशरमैन के इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी इंश्योर करना है, साथ-साथ देश का भी इकोनॉमिक प्रॉस्पेरिटी इंश्योर करना है, and contribute towards food and nutritional security. देखिए फिशरमैन क्या पकड़ते हैं? फिश पकड़ते हैं। Fish is a type of food and वो हमें न्यूट्रिशनल वैल्यू भी देते हैं। तो इसी तरह हमें हमारी फूड एंड न्यूट्रिशनल सिक्योरिटी में भी कंट्रीब्यूशन करवाना है through potential utilisation of water resources. हमारे जितने वाटर रिसोर्सेस है उसका पोटेंशियल यूटिलाइजेशन करना, मतलब जितना हो सके मैक्सिमम हमें यूटिलाइज करना है, पर एक सस्टेनेबल मैनर में। मतलब ये जो Bottom Trawling वगैरह होता है वो सब हमें नहीं करना है, सस्टेनेबल तरीके से करना है, मतलब आने वाली जनरेशन के लिए भी कुछ बचा के रखना है। ठीक है दोस्तों, keeping in view the bio security and environmental concerns, सारी चीजों को हमें देखना है, बायो सिक्योरिटी इंश्योर करना है, जितने भी एनवायरमेंटल कंसर्न्स है वो भी हमें देखना है। तो ये है नील क्रांति मिशन का बेसिक ऑब्जेक्टिव। अब ये नील क्रांति मिशन के अंदर जो पाक बे स्कीम है ये किसके लिए लाया था दोस्तों? For diversification of trawl fishing boats from Palk Strait into the deep sea fishing boats. आप देखिए फिशरमैन को आप रोक रहे हो जो Bottom Trawling करने से या फिर ट्रॉल फिशिंग बोट्स यूज करने से आप मना कर रहे हो, पर फिशरमैन क्या बोलेगा, हम क्या करें और हमें डीप सी फिशिंग करने के लिए और कुछ नहीं है, हमें अगर फिश चाहिए, फिश पकड़ना है तो ऊपर ऊपर से हमें कुछ नहीं मिल रहा है, हमें नीचे ही जाना पड़ेगा। अब नीचे से अगर पकड़ना है हमारे पास एक ही तरीका है, वो है Bottom Trawling. अब आप हमें मना कर रहे हो, तो गवर्नमेंट ने क्या बोला, एक पाक बे स्कीम हम लेके आया है जिसके अंदर आपको हम deep sea fishing boats provide करेंगे। अब ये डीप सी फिशिंग बोट्स क्या होते हैं दोस्तों? कुछ नहीं दोस्तों, डीप सी फिशिंग बोट्स में जैसे वो Bottom Trawling, Bottom Trawling में करता था ना फिश पकड़ने वाला जो तरीका, उसी तरह आप कर सकते हैं, पर वो नीचे जो सी फ्लोर में टच नहीं होगा, समझे? मतलब दूसरा कोई बाइकैच नहीं होगा, दूसरा कोई मरीन स्पीशीज है वो खराब नहीं होगा। ये एक लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है, ये डीप सी फिशिंग वेसल से या डीप सी फिशिंग बोट से हो सकता है। तो गवर्नमेंट ने बोला पाक बे स्कीम तर, स्कीम के अंदर हम आपको लोन्स प्रोवाइड करेंगे, किसके लिए? डीप सी फिशिंग बोट्स खरीदने के लिए। ठीक है दोस्तों, आप देखिए, It is aimed at encouraging fishermen to take up deep sea fishing and put an end to disputes arising between India and Sri Lanka. अब आप सोच रहे होंगे इसमें इंडिया एंड श्रीलंका के बीच में क्या प्रॉब्लम है भाई। आप देखिए दोस्तों, आप ये आपको इंडिया दिख रहा है, ये आपको श्रीलंका दिख रहा है। इंडिया एंड श्रीलंका के बीच में I am B L दिख रहा है, that is called international maritime boundary line. हमें इस बाउंड्री लाइन को क्रॉस नहीं करना है। ये जो फिशरमैन है टूटीकोरिन, रामनाथपुरम, ये सब एरिया में, कोस्टल एरिया में रहते हैं, वो लोग क्या करते थे, जब इधर फिश नहीं मिलता है ना, वो इधर जाते थे। अब इधर जाने से हम international maritime boundary line cross करते हैं। मैक्सिमम जो फिशरमैन है उन्हें ये सब चीज़ के बारे में पता भी नहीं रहता बाउंड्री लाइन कहाँ पर है, वो भी एक प्रॉब्लम है, जिसकी वजह से श्रीलंकन नेवी या कोस्ट गार्ड इन्हें अरेस्ट करते थे। ऐसे काफी सारे केसेस हुआ था, है कि नहीं?
तो ये सब अवॉइड करने के लिए गवर्नमेंट ने पाक बे स्कीम लाया। पाक बे स्कीम में क्या है ना, इस एरिया में जितने फिश है डीप सी फिशिंग करके, मतलब डीप सी फिशिंग वेसल्स का इस्तेमाल करके आप अच्छी तरह फिशिंग कर सकते हो। ठीक है, उतना क्लियर है। आप देखिए न्यूज में आते हैं, अब आपको समझ में आएगा। Union government is considering increasing the unit cost of deep sea fishing vessels from 80 lakh to 1.3 crore under the Palk Bay scheme. पहले ये पाक बे स्कीम के अंदर गवर्नमेंट 80 लाख रुपीस प्रोवाइड करते थे फिशरमैन को। किसके लिए? फिशिंग बोट्स खरीदने के लिए, basically deep sea fishing boats खरीदने के लिए। अब इसको 1.3 करोड़ कर दिया गया क्योंकि फिशरमैन का डिमांड था 80 लाख में से हमारा कुछ नहीं होता, हमें और थोड़ा ज्यादा पैसे चाहिए क्योंकि डीप सी फिशिंग वेसल्स का कॉस्ट भी ज्यादा है। इसको अभी गवर्नमेंट 1.3 करोड़ करने का प्लान है, अब तक ये हुआ नहीं। ये रिसेंटली जो मिनिस्टर है एल मुरुगेशन साहब, वो भी तमिलनाडु से ही है, उन्होंने ये बोला है कि इंटरव्यू में कि हम 80 लाख को 1.3 करोड़ करेंगे। इतना क्लियर है। आप देखिए इसके साथ साथ Marine Fisheries Bill 2021 भी पार्लियामेंट में टेबल हुआ था, उसके बारे में भी हम स्लाइटली डिस्कस करेंगे। अब आपको एक और एक चीज समझना होगा कि ये जो 1.3 करोड़ प्रोवाइड करेगा ना, ये पूरा सेंटर की तरफ से नहीं आएगा। This is a centrally sponsored scheme. Centrally sponsored scheme मतलब सेंटर एक पार्ट देगा, इसके बाद जो स्टेट गवर्नमेंट है, जो पर्टिकुलर स्टेट है, इधर तमिलनाडु हो गया, उन्हें भी देना पड़ेगा और कुछ पैसे तो बेनिफिशियरीज को भी देना पड़ेगा दोस्तों। जो ये फिशिंग बोट्स खरीदेगा, डीप सी फिशिंग वेसल्स खरीदेगा ना, उन्हें भी कुछ परसेंटेज पैसे खर्च करना ही पड़ेगा। मैक्सिमम जो है सेंटर एंड स्टेट प्रोवाइड करेगा, ये आपको समझना है। ठीक है दोस्तों, आप देखिए the project aims to replace all trawler boats. जितने भी ट्रॉलर बोट्स अभी यूज में हैं उन सारों को 5 साल के अंदर रिप्लेस करना है डीप सी फिशिंग बोट्स में, और over 2000 deep sea fishing boats government introduce करेंगे। ठीक है दोस्तों, आप देखिए मैंने आपको बोला था ये जो पाक बे स्कीम है ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। इसका ब्रेकडाउन देखिए, पहले 80 लाख था, अब ये 1.3 करोड़ होने वाला है, अब तक हुआ नहीं। अब 80 लाख का ब्रेकडाउन हम देखेंगे, सेंटर 50% देगा, स्टेट जो है 20% देगा, कितना हो गया 70% हो गया। अब बचा 30%, उसका जो 10% है ये फिशरमैन को कंट्रीब्यूट करना है। ठीक है, बाकी जो 20% है ये बैंक्स प्रोवाइड करेगा। तो ये है इसका ब्रेकडाउन। तो 10% जो पूरा 80 लाख का 10% मतलब क्या हो गया, 8 लाख हो गया। तो 8 लाख रुपीस जो है ये फिशरमैन को अपने पॉकेट से देना पड़ेगा। बाकी जो 72 लाख है ये कुछ सेंटर की तरफ से आएगा, कुछ स्टेट की तरफ से आएगा, कुछ बैंक की तरफ से लोन के रूप में आएगा। क्लियर दोस्तों? आप देखिए डीप सी फिशिंग प्लान क्या है, the solution to the bottom trawling. अगर हमें Bottom Trawling को रोकना है तो एक ही तरीका है, आप Bottom Trawling से ट्रांसिट हो जाओ डीप सी फिशिंग में। डीप सी फिशिंग मतलब क्या होता है? Activity of catching fish that live in the deep parts of ocean. Simple दोस्तों, deep parts of the ocean में जितने फिश है उनको पकड़ने का जो एक्टिविटी है उसे हम डीप सी फिशिंग बोलते हैं। The boats are designed in such a way that fisherman get access to deeper parts of the ocean and fish species. ये बोट का डिजाइन ही ऐसा है, Deeper parts of the ocean में एक्सेसिबिलिटी होगा, ठीक है। It is practice world wide specially in coastal areas with no ecological damage. देखिए ये जो डीप सी फिशिंग से कोई इकोलॉजिकल डैमेज नहीं होता है, जो Bottom Trawling में होता है ना उस तरह का कोई इश्यूज इसमें नहीं होता है। आप देखिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट इधर लिखा है, depth of the water should be at least 30 metres to be considered as a deep sea fishing zone. ये आपके एग्जामिनेशन में पूछ सकता है, ठीक है। डीप सी फिशिंग जोन मतलब जहां भी डेप्थ ऑफ the water 30 metre से ज्यादा है उसे हम डीप सी फिशिंग जोन बोलते हैं। अब दोस्तों फाइनली Marine Fisheries Bill के बारे में देख लेते हैं, जो रिसेंटली पार्लियामेंट में टेबल हुआ था। The bill proposes to only grant licenses to vessels registered under the Merchant Shipping Act 1958. अगर हमारे एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के अंदर किसी को भी फिशिंग करना है तो उन्हें मर्चेंट शिपिंग एक्ट 1958 के अंदर रजिस्टर करना पड़ेगा और इस एक्ट में जितने गाइडलाइंस लिखा है, प्रोविजंस लिखा है, उन्हें फॉलो करना पड़ेगा। एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन मतलब क्या होता है दोस्तों, 1982 के United Nations Convention on the Law of the Sea, जिन्हें हमें उनक्लोज बोलते हैं, उनक्लोज तो आपने सुना ही होगा ना, इसमें यह लिखा है area of the sea in which a sovereign state has special rights. देखिए इंडिया का ही बात ले लेते हैं, इंडिया के आसपास जितने एरिया है सी का, जहां हमारे स्पेशल राइट्स है, किसके लिए, मरीन रिसोर्सेज को यूज करने के लिए, एनर्जी प्रोडक्शन अगर करना है उसके लिए, ये सब का स्पेशल राइट्स हमारे पास होगा क्योंकि हमारे आसपास का सी है। इंटरनेशनल लॉ के हिसाब से अगर ओपन सी है तो 370 किलोमीटर तक एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन रहता है, पर इसी बीच में कोई आइलैंड आ गया या दूसरे के कंट्री आ गया तो उसके हिसाब से चेंज हो जाता है। जैसे हमारा श्रीलंका है तो इधर 370 किलोमीटर नहीं मिल सकता ना, तो ये बात कर रहा हूं मैं। तो बेसिकली स्पेशल इकोनॉमिक जोन मतलब क्या है आप समझ गए होंगे। तो हमारे जो लैंड एरिया उसको बॉर्डर करने वाला सीज में जितने राइट्स है वो हमारे पास है। तो वही मैंने बोला एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के अंदर अगर किसी को फिशिंग करना है तो मर्चेंट शिपिंग एक्ट 1958 के अंदर रजिस्टर करना पड़ेगा एंड एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन के अंदर जितने रूल्स है उसको भी फॉलो करना पड़ेगा। And the bill prohibits fishing by foreign fishing vessels thus nationalising our EEZ। ठीक है, अगर कोई फॉरेन फिशिंग वेसल्स हमारे एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन में घुसेंगे तो उन्हें हम वापस भेज दिया जाएगा या उन्हें हम अरेस्ट भी कर सकते हैं। जैसे श्रीलंका, जैसे हम international maritime boundary line cross करते हैं, श्रीलंकन नेवी या कोस्ट गार्ड हमारे फिशरमैन को अरेस्ट कर सकते हैं ना, करते हैं ना, वैसे ही बेसिकली हम हमारे एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन को नेशनलाइज कर रहे हैं, कोई फॉरेन वेसल्स को आने नहीं देंगे। साथ साथ एक अच्छी बात यह भी है, सोशल सिक्योरिटी प्रपोज कर रहा है। जितने भी फिश वर्कर्स है, फिशरमैन है, अगर कोई एक्सट्रीम वेदर इवेंट से उन्हें कुछ प्रॉब्लम हो रहा है तो उन्हें सोशल सिक्योरिटी भी प्रोवाइड किया जाएगा। तो ये सारे Marine Fisheries Bills के मेजर मेजर प्रोविजन है। जब ये एक्ट बन जाएगा तब हम इसके बारे में डिटेली और भी देखेंगे। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको समझ में आया होगा जितनी चीजें मैं आपको समझाना चाह रहा था। आप लोगों की वैल्यूएबल सजेशंस एंड कमेंट्स आप मुझे प्लीज कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.